मैं हूँ जोती और आप देख रहे हैं रेडियो कनपुरिया आजम बात करने वाले हैं बल्ला भाई पटेल जी के बारे में तो चलिए शुरू करते हैं वे स्वतंत्रित भारत के पहले ग्रह मंत्री और भारत के सरदार बल्ला भाई पटेल 31 अक्टूबर साल 1875 में गुजरात के नडियार में एक जमिनदार परिवार में पैदा हुए थी वे अपने पिता जविर भाई पटेल और माता लाडबाई के चोथे बेटे थी उनके पिता एक किसान थी जबकि उनकी माता एक अध्यात्मिक और धर्म परियार महिला थी बाल विवाह की प्रता की तहट बलभाई पटेल की शादी भी महच 16 साल की उम्र में वर्ष 1899 में जविरेबा नामक करन्या से कर दी गई थी आपको बता दे कुछ सालों बाद जब जविरेबा का नीधन की खबर बलभाई पटेल को मिली तो उस वक्त वे अपनी किसी कोट की कारवाई में व्यस्त थे और उन्होंने ये खबर सुनने के बाद भी अपनी कारवाई जारी रखी और वे मुकदमा भी जीत गए इसके बाद उन्होंने अपने पत्नी की नीधन की खबर सब को दी और इसके बाद उन्होंने अपना पूरा जीवन अपने बच्चों के साथ व्यतीत किया और पता है वलभाई पटेल ने अपनी शुरुवाती सिक्षा एक गुजराती मीडियम स्कूल में की थी इसके बाद उन्हें इंगलियम स्कूल में अडमिशन ले लिया था उन्हें अपनी स्कूली सिक्षा पूरी करने में काफी वक्त लगा था वही सरदार पटेल पढ़ने में इतने उनहार थे कि इस परिक्षा में उन्होंने सबसे जादा अंक हासिल किये थे इसके बाद साल 1910 में वे लौकी डिग्री हासिल करने के लिए इंगलैंड चले गए उन्हें कॉलेज जाने का कोई अनुभव नहीं था लेकिन वे बुद्धी के इतने तेज थे कि उन्होंने 36 महीने के लौकी कोर्स को महज 30 महीने में ही पूरा कर लिया इस तरह साल 1913 में बला भाई पटेल ने इन सौफ कोर्ट से अपनी लौकी पढ़ाई पूरी की और इस दौरान उन्होंने सार्वधिक अंख पाकर अपने कॉलेज में टॉप किया जिसके बाद वे गांधी जी के विचारों से काफी प्रभावित भी हुए और इसके बाद उन्होंने करिश्माई नेता गांधी जी के कटर अन्युआई बनने का फैसला लिया और इस तरह वे गांधी वादी सिधानतों पर चलने लगे और फिर धीमे धीमे राजनिती का हिस्सा बन गए भारत की आजादी के महानायत महत्मा गांधी के प्रभावशाली विचारों से प्रेरित होकर बल्लभाई पटेल ने चुआ चूद जातिवात महिलाओं के खिलाब हो रहे अत्याचारों के खिलाब अपनी आवाज उठाई इसके साथ ही उन्होंने गांधी वाधी विचार धारा को अपनाते हुए भारत के स्वतंक्रता आंदोलन में हिस्सा लेने का फैसला लिया बल्लभाई पटेल गांधी जी के विचारों से इतनी प्रभावित थे कि साल 1920 में आसायोग आंदोलन में उन्होंने स्वदेशी खादी वस्तूओं को अपनाया और विदेशी कप्डों की होली जलाई इसके अलावा बल्लभाई पटेल ने गांधी जी के शांती पूर्ण तरीके से किये गए देश व्यपी आंदोलन जैसे स्वराज आंदोलन भारत छोड़ो आंदोलन दांडी यात्रा समे तमाम आंदोलन में उनका सहीयोग दिया हाला कि इस दोरान उन्हें कई बार जेल भी जाना पड़ा भारत की आजादी के बाद भारत के ग्रह मंतरी और उप्रधान मंतरी